दोस्तों, आजकल की इस भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जो कि बहुत आम हो गई हैं। जैसे कि आप कह सकते हैं Diabetes है, या High Blood Pressure है, या Cholesterol की बीमारी है, या फिर ओबेसिटी की बीमारी है, या cancer है। ये कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो पहले अक्सर सुनने में नहीं आती थी, लेकिन आजकल इनके जो इंसिडेंसेस हैं वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ने लगे हैं। इनफैक्ट अगर हम स्टैट्स की मानें तो हर साल इंडिया में करीब 5.8% लोग ऐसे हैं जो कि इन बीमारियों की चपेट में आ जाते हैं। यानी करीब हर चार में से एक इंसान जो है वो इन बीमारियों के ख़तरे में हर समय बना रहता है। लेकिन ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए नहीं है कि हम अपनी सेहत का ध्यान रखना नहीं जानते हैं या फिर हम अपने साथ कुछ बहुत बुरा कर रहे हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं जिन पे हमारा कोई बस नहीं चलता है, जैसे कि पॉल्यूशन है, या मिलावटी खाना पीना है, या फिर वर्क स्ट्रेस है। ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि डायरेक्ट अफेक्ट डालती हैं हमारी सेहत के ऊपर, और इसी की वजह से इस तरह की बीमारियां जो हैं वो हमें घेरने लगी हैं। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसी मैजिकल हर्ब के बारे में जो कि ना सिर्फ आपको Diabetes ठीक करने में मदद करेगी, ना सिर्फ आपके Cholesterol को कम करने में आपकी मदद करेगी, ना सिर्फ आपके बढ़े हुए वज़न को घटाने में आपकी मदद करेगी, बल्कि इसके साथ-साथ भी आपको बहुत सारे ऐसे health benefits हैं जो कि प्रोवाइड करेगी। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस मैजिकल हर्ब के बारे में जिसका नाम है spirulina. दोस्तों मेरा नाम dr saleem zaidi है, मैं एक आयुर्वेदिक और यूनानी मेडिसिन एक्सपर्ट हूं और मेरा मिशन है आपको सही रास्ता दिखाना ताकि आप एक अच्छी हेल्दी डिजीज़ फ्री लाइफ जी सकें। और इसी क्रम में आज मैं आपके सामने बात करने वाला हूं spirulina के बारे में। Spirulina दोस्तों जो है एक तरह का blue green algae होता है जो कि बहुत ही nutrition dense होता है, यानी इसके अंदर बहुत ही डेंसिटी के साथ जो है आपको nutrition मिलता है। इनफैक्ट अगर हम NASA की बात मानें तो करीब एक किलो spirulina के अंदर आपको इतना nutrition मिलता है जितना कि करीब 10 किलो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स से आपको मिलता है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि कितनी बढ़िया चीज़ है nutrition के लिए ये। और यही वजह है कि जो NASA के साइंटिस्ट अंतरिक्ष में जाते हैं उनको अक्सर खाने के लिए साथ में spirulina दिया जाता है। Spirulina के अंदर प्रोटीन होता है बहुत बढ़िया क्वालिटी के, आयरन होता है, विटामिन बी वन होता है, बी टू होता है, बी थ्री होता है, मैग्नीशियम होता है, मैग्नीज होता है और इसके अलावा भी जितने न्यूट्रिएंट्स इस दुनिया के अंदर पाए जाते हैं करीब करीब सभी न्यूट्रिएंट्स आपको कमोबेश मात्रा में spirulina के अंदर मिल जाते हैं। और यही वजह है कि इसको एक superfood के नाम से जाना जाता है, एक मैजिकल superfood इसको कहा जाता है। इसके अंदर कैलोरीज भी बहुत कम पाई जाती हैं और इसके साथ साथ फैट का कंटेंट भी बहुत कम होता है। और फैट का जितना भी थोड़ा बहुत कंटेंट इसके अंदर होता है वो भी सब ज़्यादातर गुड फैट की शक्ल में होता है, यानी ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स की शक्ल में मोस्टली जो फैट इसके अंदर होता है वो पाया जाता है, जो कि एक अच्छा फैट है आपके लिए, आपके Cholesterol प्रोफाइल के लिए।
इसके अलावा अगर मैं बात करूँ प्रोटीन्स की, तो प्रोटीन भी बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के इसमें होते हैं। इनफैक्ट इतने बढ़िया होते हैं कि अगर आप उसे अंडे से कंपेयर करें तो करीब चार गुना ज़्यादा बढ़िया अमाइनो एसिड्स आपको spirulina से मिलते हैं अगर आप इसे कंपेयर करें अंडे से तो। तो ये तो बात हो गई न्यूट्रिशनल एस्पेक्ट के बारे में कि आपको spirulina से किस तरह का न्यूट्रिशन मिलता है। अब आगे वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इससे कौन-कौन से health benefits आपको मिलते हैं। अगर आप spirulina को इस्तेमाल करते हैं तो किन-किन बातों का खास ध्यान आपको रखना चाहिए, कौन सी सावधानियां आपको बरतनी चाहिए, किस समय पर इसको इस्तेमाल करना चाहिए और कौन-कौन से ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स हैं जो कि इससे आपको हो सकते हैं। spirulina को रेगुलर इस्तेमाल करने से आपकी बॉडी के अंदर से एलडीएल Cholesterol यानी जो बैड Cholesterol होता है वो कम होता है और आपका ट्राइग्लिसराइड भी कम होता है। इसके साथ साथ जो आपका एचडीएल Cholesterol है यानी जो गुड Cholesterol होता है, आपकी सेहत के लिए अच्छा होता है, वो बढ़ना शुरू हो जाता है और इसी वजह से आपका जो Cholesterol प्रोफाइल है, जो लिपिड प्रोफाइल है, वो एकदम बैलेंस्ड रहता है और इसकी वजह से अल्टीमेटली आपकी नसें साफ़ होती हैं, आपके खून के अंदर से Cholesterol कम होके जो नसों के अंदर जमने के चांसेस होते हैं उसके वो कम हो जाते हैं और अल्टीमेटली आपके अंदर स्ट्रोक और हार्ट अटैक होने के जो ख़तरा है वो कम हो जाता है। spirulina आपकी बॉडी के अंदर बढ़े हुए ब्लड प्रेशर को कम करने का भी काम करता है। तो अगर आप कोई हाइपरटेंसिव पेशेंट हैं, आपका बीपी बढ़ा रहता है और आप किसी नेचुरल सॉल्यूशन की तलाश में हैं जिसकी मदद से आप अपना ब्लड प्रेशर कम कर सकें, तो spirulina आपके लिए एक बहुत बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। spirulina का जब आप इस्तेमाल करते हैं तो उसकी वजह से आपकी बॉडी के अंदर नाइट्रिक ऑक्साइड का प्रोडक्शन बढ़ जाता है। नाइट्रिक ऑक्साइड जो होता है ये आपके ब्लड वेसल्स को रिलैक्स करता है, उनको फैलाता है, जिसकी वजह से खून के ऊपर जो प्रेशर है पड़ता है नसों का वो कम हो जाता है और अल्टीमेटली आपका जो ब्लड प्रेशर है वो कम होना शुरू हो जाता है। spirulina आपकी बॉडी के अंदर खून की पैदावार को भी बढ़ा देता है। तो अगर आपको एनीमिया की शिकायत रहती है, आपका हीमोग्लोबिन कम रहता है और उसकी वजह से आपको कमज़ोरी या थकावट फील होती है, तो इस केस में आपको spirulina बहुत ही बढ़िया रिजल्ट्स प्रोवाइड करेगा। स्पेशली अगर बढ़ती उम्र के कारण से आपके अंदर खून की कमी हो गई है, या अक्सर लेडीज़ के अंदर देखा जाता है कि खून की कमी है, या तो मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम्स की वजह से या कई बार मेनोपॉज के बाद भी खून की कमी हो जाती है, तो ऐसे केसेस में भी spirulina को इस्तेमाल किया जा सकता है। बहुत सारी रिसर्चेज हो चुकी हैं इसके ऊपर जिससे ये पता चला है कि जब आप spirulina को रेगुलरली लेते हैं तो उसकी वजह से जो रेड ब्लड सेल्स हमारी बॉडी के अंदर होती हैं उनकी प्रोडक्शन बढ़ जाती है और इसकी वजह से हमारी बॉडी के अंदर नया खून बनता है, हमारा हीमोग्लोबिन बढ़ता है और हम ज़्यादा ताकतवर और ज़्यादा चुस्त दुरुस्त फील करते हैं। डायबिटिक पेशेंट्स के लिए भी spirulina एक बहुत ही बढ़िया संजीवनी बूटी का काम करता है, क्योंकि हमारी ब्लड के अंदर जो बढ़ी हुई शुगर होती है उसको बहुत तेज़ी से और बहुत सेफ तरीके से कम करने का काम करता है ये। बहुत सारी रिसर्चेस हो चुकी हैं जिससे ये पता चला है कि अगर आप spirulina को रेगुलरली इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके ब्लड शुगर को मेंटेन रखती है। स्पेशली फास्टिंग ब्लड शुगर जो होती है, जो कि ज़्यादा हार्मफुल पाई जाती है, उसको कम करने में बहुत ही अहम भूमिका spirulina निभाता है।
Spirulina आपकी बॉडी के अंदर एनर्जी, स्टेमिना और एंड्योरेंस को भी बढ़ाता है और आपकी मसल्स और बोन्स को भी स्ट्रॉन्ग बनाता है। स्पेशली अगर बढ़ती उम्र के कारण से आपके अंदर कमज़ोरी आ गई है, आपकी मांसपेशियां कमज़ोर पड़ गई हैं, लटक गई हैं, आपको चलने फिरने में प्रॉब्लम होती है, ऑस्टियोपोरोसिस हो गया है यानी हड्डियां आपकी कमज़ोर होकर खोखली हो रही हैं, आपको जॉइंट पेन रहता है या आपको चलने फिरने से सांस फूल जाता है, हर समय थकावट महसूस होती है, तो इन सभी केसेस में आप spirulina को इस्तेमाल करिए, आपको इससे बहुत ही बढ़िया रिजल्ट्स मिलेंगे। इसके साथ साथ अगर आप कोई एथलीट हैं या अगर आप कोई बॉडी बिल्डर हैं तो उस केस में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे लोगों को भी spirulina का इस्तेमाल करने से बहुत बढ़िया रिजल्ट्स मिलते हैं, उनके एंड्योरेंस भी बढ़ती है, स्ट्रेंथ भी बढ़ती है और स्टेमिना बढ़ाने में भी उनको काफ़ी मदद मिलती है। Spirulina के अंदर एंटी cancer प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, यानी ये हमारी बॉडी के अंदर cancer होने का जो ख़तरा होता है उसको कम कर देता है। इस बारे में एक रिसर्च हो चुकी है जिसमें 87 लोगों को लिया गया जिनके अंदर मुंह में प्री cancer लीजन्स थे। ऐसे लोगों को एक ग्राम spirulina दिया गया काफ़ी समय तक, लगभग दो से तीन महीने के लिए, और उसके बाद देखा गया कि करीब 45% लोग ऐसे थे जिनके वो लीजन्स ठीक हो गए। तो इससे ये बात पता लगी कि spirulina anti cancer properties रखता है और आपके अंदर cancer के ख़तरे को कम कर देता है। तो दोस्तों ये थे spirulina के कुछ साइंटिफिकली प्रूवन benefits जो कि आपको इसके इस्तेमाल से मिलते हैं। अब सवाल पैदा ये होता है कि इसको आपको किस तरह से इस्तेमाल करना चाहिए। देखिए, spirulina को अक्सर दो फॉर्म्स में इस्तेमाल किया जाता है, या तो इसका पाउडर लिया जाता है या फिर इसके कैप्सूल या टैबलेट लिए जाते हैं। पाउडर अक्सर इस्तेमाल करना मुश्किल होता है क्योंकि काफ़ी कड़वा टेस्ट इसमें होता है, इसलिए यूजुअली जो लोग इस्तेमाल करते हैं और जो मार्केट में प्रोडक्ट्स भी मिलते हैं वो ज़्यादातर टैबलेट फॉर्म में या कैप्सूल फॉर्म में मिलते हैं। Spirulina को इस्तेमाल करते समय एक बात जिसका आपको ख़ास ध्यान रखना चाहिए वो ये कि बहुत सारे हैवी मेटल्स जो हैं वो भी इसके अंदर रिपोर्ट किए गए हैं जो कि आपके लीवर को भी ख़राब कर सकते हैं और बाकी अलग-अलग तरह की प्रॉब्लम्स भी आपके अंदर क्रिएट कर सकते हैं। इसलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो भी सप्लीमेंट आप ले रहे हैं वो पूरी तरह से प्योर होना चाहिए और पूरी तरह से सर्टिफाइड होना चाहिए और इसके अंदर इस तरह के जो मेटल्स हैं, हैवी मेटल्स हैं या टॉक्सिन्स हैं वो ना हो, पूरी तरह से प्योर किया गया प्रोडक्ट ही आपको हमेशा इस्तेमाल करना चाहिए। वैसे तो बहुत सारे प्रोडक्ट्स मार्केट में आजकल अवेलेबल हैं जो कि spirulina की शक्ल में आपको मिलते हैं, लेकिन अगर आप मेरी रिकमेंडेशन की बात करें तो मैं रिकमेंड करता हूँ सुनोवा का spirulina कैप्सूल। ये एक बहुत ही बढ़िया प्रोवन और काफ़ी पुराना प्रोडक्ट है जो कि मार्केट में काफ़ी अरसे से चलता चला आ रहा है और इसके इतने लंबे समय तक मार्केट में टिके रहने की एक वजह ये भी है कि ये पूरी तरह से प्रोवन है, पूरी तरह से सेफ़ है और पूरी तरह से हैवी मेटल से या टॉक्सिन से फ्री है।
ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसके अंदर आपको 60 कैप्सूल मिलते हैं और हर एक कैप्सूल के अंदर आपको 500 मिलीग्राम प्योर spirulina मिलता है। अगर मैं डोजेज की बात करूं तो एक दिन में करीब एक से तीन ग्राम तक की डोजेज सजेस्ट की जाती है spirulina की। तो अगर आप इस प्रोडक्ट को लेते हैं और इसके दिन में दो कैप्सूल भी ले लेते हैं तो आपको जो रिकमेंडेड डोजेज है एक ग्राम की, वो पूरी की पूरी मिल जाती है। किस समय पे आपको इसे इस्तेमाल करना चाहिए? तो देखिए, दिन में दो टाइम आपको इसको इस्तेमाल करना है। एक कैप्सूल आप ले लीजिए सुबह नाश्ता करने के साथ और एक कैप्सूल आप ले लीजिए दोपहर का खाना खाने के साथ। रात को डिनर के बाद या शाम के नंबर में मैं सजेस्ट नहीं करता हूं और रिकमेंड नहीं करता हूं, क्योंकि अक्सर देखा गया है कि जो लोग रात को अगर इसको ले लेते हैं तो कई बार सोने में थोड़ी दिक्कत आती है, क्योंकि spirulina को लेने से फ़ौरन आपकी बॉडी के अंदर काफ़ी एनर्जी आती है, काफ़ी आप एनर्जेटिक फील करते हैं, तो उसकी वजह से नींद कई बार आपकी भाग जाती है। तो इसलिए हमेशा मैं रिकमेंड करता हूँ कि जब भी इसको इस्तेमाल करना हो तो दिन के नंबर में लीजिए, सुबह ले लीजिए और दोपहर को ले लीजिए, रात को नहीं लीजिए। अब एक और सवाल पैदा होता है कि किन लोगों को spirulina इस्तेमाल करना चाहिए। तो देखिए, कोई भी ऐसा इंसान जो कि अपनी सेहत का ध्यान रखना चाहता है, अपने आप को अलग-अलग तरह की लाइफस्टाइल डिजीज़ेज़ जिनका पहले हमने अभी जिक्र किया उनसे बचाना चाहता है, या अगर ऑलरेडी इस तरह की बीमारियां किसी को हैं और उनको नेचुरल तरीके से मैनेज करना चाहता है, तो वो इस तरह के सभी लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई ऐसा इंसान है जो कि अपनी न्यूट्रिशनल वैल्यू को बढ़ाना चाहता है, अपने जो एलोपैथिक या जो केमिकल वाले मल्टीविटामिन्स हैं उनको छोड़ के किसी नेचुरल चीज़ पे आना चाहता है, तो ऐसे लोग भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई ऐसा इंसान जिसकी immunity वीक है वो भी इसको इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि immunity भी काफ़ी अच्छी तरीके से इससे बढ़ जाती है। तो आप कह सकते हैं कि एक ऐसा सप्लीमेंट है spirulina जिसको करीब करीब हर एक एडल्ट ले सकता है, हर वो इंसान ले सकता है जो कि अपनी सेहत के प्रति जागरूक है, हर एक वो इंसान ले सकता है जो कि चाहता है कि उसकी जो लाइफ है वो हेल्दी बनी रहे, उसकी बॉडी के अंदर एनर्जी बनी रहे और वो अलग-अलग तरह की बीमारियों से सेफ रहे। अगर आप सुनोवा के spirulina कैप्सूल को परचेज़ करना चाहते हैं तो इसके लिंक्स जितने भी परचेज़ वाले हैं वो सब नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, वहाँ से क्लिक करके डायरेक्टली आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। नीचे जो कमेंट बॉक्स है उसके अंदर पिंड कमेंट के अंदर भी आपको इसका परचेज लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से क्लिक करके भी आप डायरेक्टली इसको मंगा सकते हैं। Spirulina के साइड इफ़ेक्ट्स की अगर मैं बात करूँ तो वैसे तो पूरी तरह से सेफ चीज़ है, ये एक नेचुरल चीज़ है जिसके आमतौर पर कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, लेकिन कुछ एक ऐसे सेंसिटिव लोग होते हैं जिनके अंदर स्टिल इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं जो कि माइनर से होते हैं। तो अगर आप ऐसे कुछ सेंसिटिव लोगों में से हैं तो आपको इसकी वजह से हेडेक हो सकता है, आपको मसल पेन हो सकता है, आपको नोजिया हो सकता है, या फिर आपकी नींद भी उड़ सकती है, या फिर एलर्जी की शिकायत भी इसकी वजह से आपको हो सकती है।
किन लोगों को इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए? तो देखिए, कोई भी एडल्ट इसको इस्तेमाल कर सकता है बिना किसी परेशानी के। सिर्फ और सिर्फ अगर आप कोई प्रेग्नेंट लेडी हैं तो उस केस में आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए इसे, या फिर अगर आप कोई लैक्टेटिंग मदर है यानी आप बच्चे को दूध पिलाती हैं तो उस केस में आपको इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे एक लाइक ज़रूर करिएगा, अपने जानने पहचानने वालों के साथ, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर भी करिए। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और हाँ, बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले समय में भी आपको हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों, आपका सब्सक्रिप्शन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि वही एक चीज़ है जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है आगे भी इस तरह की वीडियोस को बनाने के लिए। तो अपना सब्सक्रिप्शन वाला जो बटन है उसको ज़रूर प्रेस कर दीजिए और लाइक भी करते रहिए और कमेंट्स भी करते रहिए। आने वाले समय में आप किस तरह की वीडियोस देखना पसंद करेंगे ये भी हमसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिए। एक और चीज़ जो बहुत जल्दी मैं शुरू करने वाला हूँ वो ये कि मैं आप लोगों के कमेंट्स में से हर हफ्ते दो कमेंट ऐसे चूज़ करूँगा जिनका जवाब मैं अपनी वीडियोस के ज़रिए आपको दूंगा। तो आपके अगर कुछ सवाल हैं जो आप हमसे पूछना चाहते हैं या कुछ आपको लगता है बहुत इंटरेस्टिंग है जिसके बारे में सब लोगों को जानना चाहिए, तो ऐसे कमेंट्स हमसे ज़रूर शेयर करिए, ऐसे क्वेश्चंस हमसे ज़रूर शेयर करिए। हो सकता है कि आपका सवाल भी चूज़ हो जाए और नेक्स्ट आने वाली वीडियोज़ में उनका जवाब आपको हमारी वीडियोज़ के थ्रू मिल जाए। तो चलिए, इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.